नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NDTV India की इस खास पेशकश में। चुनाव का मौसम चल रहा है और चुनाव में कई सारे लोग ऐसे हैं जो चर्चित चेहरे बनकर उभर कर सामने आ रहे हैं, पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं और उनके बारे में बहुत कुछ जानने का हम सबको मन करता है। तो आज हम एक ऐसे ही मेहमान को लेकर आए हैं चुनाव के चर्चित चेहरों में। ये बीजेपी के कैंडिडेट हैं। बीजेपी की जो पहली लिस्ट अनाउंस हुई थी आज से करीब सवा महीने पहले, जिसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी का नाम दिया गया था वाराणसी से, उसी लिस्ट में इनका नाम भी था। और उस लिस्ट के आने के बाद से लेकर अब तक लगातार ये अपने क्षेत्र में काम कर रहे हैं। आ, नाम बता देता हूं आपको, Saket Mishra जी, जो कि Shravasti Seat यूपी के पूर्वांचल इलाके की सीट है, सीमावर्ती इलाका है, नेपाल से बॉर्डर लगता है। पहले ये बलरामपुर सीट के नाम से जानी जाती थी। इस सीट से बीजेपी ने इनको पहली बार उम्मीदवार बनाया है। और आपको बता दें Saket Mishra के बारे में, Saket Mishra दिल्ली के सेंट स्टीफेंस कॉलेज में पढ़े, ये आईपीएस में सिलेक्ट हो गए थे, इन्होंने आईआईएम भी किया हुआ है। आई आई आईपीएस को छोड़ दिया, बैंकिंग में चले गए, करीब 20 साल तक Singapore में बैंकिंग सेक्टर में काम किया। फाइनेंस के, बैंकिंग के बड़े विशेषज्ञ के तौर पर Saket Mishra जाने जाते हैं। इसके अलावा इनका एक और परिचय है, ये प्रधानमंत्री के जो बहुत खास सलाहकार हैं, जो जिन्होंने राम मंदिर का निर्माण करवाने में अयोध्या में बड़ी भूमिका निभाई, नृपेंद्र मिश्रा जी, उनके सुपुत्र हैं साकेत जी। साकेत जी, स्वागत है आपका हमसे बात करने के लिए। बीस साल का आपका कॉरपोरेट का करियर, आप Singapore में थे, Singapore से आप Shravasti आ गए, वहाँ की ऐशो आराम की ज़िंदगी और Shravasti में क्या स्थिति है हम सब जानते हैं। और अब आप राजनीति कर रहे हैं, आम लोगों के बीच जाना पड़ता होगा, धूल खा फाँकनी पड़ती होगी, गर्मियों में पसीना बहाना पड़ रहा होगा, क्या अंतर लगता है दोनों जीवन में?
Singapore से Shravasti थोड़ा सा तो अंतर है। आ, विकास कितना हुआ है पिछले पचास साल में Singapore में और यहाँ पे। पर आ, जो मेरी इंटेंशन थी आने की, जिस जिसकी वजह से मैंने निर्णय लिया था यहाँ आने का आठ साल पहले, उसकी वजह से कोई ज्यादा फर्क नहीं दिख रहा है। अंत में लोग लोग होते हैं, और चाहे वो बैंकिंग हो, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग हो या पॉलिटिक्स हो, दोनों में लोगों से बात करके, उनसे समन्वय बना के, उनकी मुश्किलें समझ करके उनको आ, उनकी मुश्किलों को दूर करना होता है। वहां पे बहुत एक लिमिटेड सा स्कोप था हम लोग का, बैंकिंग में केवल आर्थिक विषयों पे बात होती थी। आज हम लोग की बातें जो जनता से होती है वो बहुत ही एक बड़ा कैनवस होता है, जिसमें उनके घर से लेकर के उनकी जमीन तक, वहां पे नई फैक्ट्री लगाने के लिए बात, अलग-अलग चीजों पे बात होती है। तो ये रोमांचक ज्यादा है। मुझे लगता है कि आ, क्योंकि मेरा ननिहाल भी है ये इलाका, तो इसलिए घर आकर के थोड़ा सा प्यार भी बहुत अधिक मिलता है यहाँ।
मेरा अगला सवाल आपसे है, दोनों जीवन में यानी कॉरपोरेट लाइफ में और अब जो आप सोशल लाइफ जी रहे हैं, पॉलिटिकल लाइफ जी रहे हैं, आ, क्या सलाह देना चाहेंगे अपने साथियों को जो कॉरपोरेट वर्ल्ड में काम कर रहे हैं और जो देश की राजनीति में आना चाहते हैं, राजनीति को सुधारने की मंशा रखते हैं, उनके लिए क्या सलाह है आपके पास?
अपनी एक्सपेक्टेशंस को थोड़ा सा मैनेज करना होता है, और दूसरा होना होता है कि धैर्य रहना होता है राजनीति में, और तीसरा मैं मतलब राजनीतिक पिच नहीं करूंगा, पर भाजपा जैसी पार्टी को ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे लगातार मेरे लिए कम से कम सबसे महत्वपूर्ण ये रहा है कि जो भी मेरे वरिष्ठ सीनियर पार्टी के नेतृत्व के हैं, यहाँ पे लोकल बलरामपुर में जो जिन लोगों ने अटल जी के साथ काम किया है, नाना जी के साथ काम किया है, उनसे लगातार मार्गदर्शन मिलता है। कई बार जैसे हम लोग आते हैं कॉर्पोरेट सेक्टर से तो हर चीज का निर्णय तुरंत लेने के लिए दौड़ते रहते हैं। पॉलिटिक्स थोड़ी सी सटल होती है, उसमें कभी-कभी इंतजार करना पड़ता है जिससे हर मुद्दे का हर पहलू पता चल सके। तो मुझे लगता है धैर्य और सही मार्गदर्शन, ये दोनों चीजें मिल जाए तो उसके बाद कोई ऐसी मुश्किल नहीं है। अंत में लोग लोग होते हैं और अगर व्यक्ति की मंशा ठीक है तो काम ठीक हो जाता है।
तीसरा और महत्वपूर्ण सवाल, क्योंकि आप एक पॉलिटिकल फैमिली से भी आते हैं, आप एक अच्छे परिवार से बिलोंग करते हैं, श्रावस्ती के उस इलाके के, बलरामपुर के, आपके परिवार के बारे में आप खुद क्यों नहीं कुछ बताते हैं?
जी, मैं नॉर्मल सरकारी परिवार से हूँ और सात आठ स्कूलों में गया था कक्षा बारह तक। उसके बाद सेंट स्टीवंस कॉलेज गया, इकोनॉमिक्स पढ़ा। उसके बाद आई एम कैलकाटा गया, वहाँ एमबीए किया था। आई एम कैलकाटा के साथ निकलते निकलते ही मैंने सिविल सर्विसेज इम्तिहान दिया था। जैसा आप जानते हैं, हम उत्तर प्रदेश वगैरह नॉर्थ इंडिया में तो ये हम लोग के मध्यवर्गीय परिवार में होता ही है ऑब्जेक्टिव कि सिविल सर्विसेज में घुस जाए। चौरानवे बैच में आईपीएस यूपी कार्डर मिला था मुझे, पर मैंने उसी समय इन्वेस्टमेंट बैंकिंग की तरफ रुख था मेरा, तो मैं इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में चला गया था और करीब 20 वर्ष में बाहर रहा था। 2016-17 में वापस आया धीरे धीरे करके, और उसके बाद से कुछ दिन तक नौकरी की, साथ साथ आकर के समाज सेवा करता था, क्योंकि ओरिजिनल कोई इतना ज़्यादा राजनीतिक लक्ष्य नहीं था मेरा, क्योंकि यहाँ घर था और मुझे जब मैं वापस आया Singapore से तो मुझे लगा कि जितना यहाँ पे बदलाव आना चाहिए था नहीं आया है। तो माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने भी कहा कि जाकर के आप थोड़ा सा समाज सेवा करिए, तो मैं आकर के समाज सेवा करता था। 2019 में अवसर मिला मुझे पूर्वांचल विकास बोर्ड में उनका सलाहकार बनने का, उस पर काम किया तीन साल और पिछले वर्ष मुझे एमएलसी बनाया गया था उत्तर प्रदेश विधान परिषद में, और अब इलेक्शन लड़ रहा हूँ। तो एक जो मैं कह रहा था कि धैर्य वाली बात होती है, अलग अलग तजुर्बे मिले हैं मुझे। मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानता हूँ कि दुनिया से सीखने को मिला, लोगों से बहुत सीखने को मिला मुझे, और अवसर प्राप्त होते रहे।
आपके नाना विधायक रहे, सांसद रहे, आपके पिताजी प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। ये तो आपने अपना बचपन बता दिया, अपना पूरा का पूरा बायोडाटा आपने बता दिया, लेकिन आपकी अपनी फैमिली में कौन कौन है? आपकी अपनी फैमिली?
तो मेरी पत्नी चार्टर्ड अकाउंटेंट है, वो इंग्लैंड से पढ़ करके आई थी और अब कंसल्टिंग करती हैं, और अब थोड़ा थोड़ा, क्योंकि अब इस समय हम लोग अपना घर पे ही काम कर रहे हैं, क्योंकि दोनों तरफ पेरेंट्स वगैरह के लिए थोड़ी जिम्मेदारियां हैं। तो मेरे दो बच्चे हैं, मेरा बेटा फाइनेंस सेक्टर में ही काम करता है और बिटिया इंजीनियरिंग कर रही है। तो इसीलिए जब आपसे बात हो रही थी, मैं पूरी ट्यूशन और सारे इम्तहानों से वाकिफ हूँ। तो एक साल अभी उसका खत्म होने जा रहा है, पहला साल इंजीनियरिंग का।
पापा प्राइम मिनिस्टर के साथ काम करते हैं, आप आज की डेट में अभी सीधे तौर पर आपके पास एक्सेस है, आपको लगता नहीं कि इसका एडवांटेज आपके पास है कि आप एक अच्छी फैमिली से हैं जो कनेक्टेड है, ये आपके लिए एडवांटेजेस पोजीशन है?
मुझे लगता है सबसे बड़ा फायदा तो ये होता है कि आदमी के मन में संतुष्टि होती है कि जो भी हूं मैं, ईमानदारी से अगर मेहनत करूं तो जो भी रिजल्ट आएगा वो ठीक आएगा। वो एक संतुष्टि बहुत जरूरी होती है और सेवा का भाव। आ, नाना की मेरी मृत्यु हो गई थी जब मैं सेकेंड ईयर कॉलेज में था, पर उससे पहले हम लोग गर्मी में हमेशा यहीं आते थे, उनके पास रहते थे। तो उनको मैं जब वो वो एडवोकेट थे, तो जब उनके मौके आते थे, किस तरह से वो लोगों का के साथ व्यवहार करते थे, इतने बच्चों को पढ़ाते थे, तो सेवा का भाव थोड़ा सा आया। वही मुझे लगता है मेरे पिताजी और मेरी माताजी दोनों से मुझे मिला है कि कहा गया है कि दूसरे के बारे में सोचा जाए। और फायदा तो मिलता ही है। देखिए, काश मैं कह सकता कि आ, सब कुछ अपने आप होता है। जहां मेरा जन्म हुआ उसके लिए तो मैंने मेहनत नहीं की, तो इसलिए सौभाग्यशाली हूँ कि मेरे को अवसर मिलते हैं, मेरे को अच्छी स्कूलिंग मिली है, मेरे को कॉलेज अच्छे जाने का अवसर प्राप्त हुआ, नौकरी ठीक ठाक मिल गई। और उसके बाद अब जब मैं आया हूँ तो क्योंकि इस पृष्ठभूमि पे मेरे नाना ने पचास साल काम किया था, तो आज भी लोग उनका नाम जानते हैं, रिश्तेदार हैं बहुत सारे यहाँ पे, तो इसलिए काम में तो आसानी होती है। पर अंत में आज की जनता जो भारत की है, राजनीतिक क्षेत्र में दिन प्रतिदिन बहुत ही जागरूक और आकांक्षी हो गई है कि अब हम लोग को भविष्य अपना बदलना है। कम से कम मैंने जो देखा है पिछले सात आठ साल में, और उसमें मोदी जी का बहुत बड़ा श्रेय है, क्योंकि मोदी जी ने लोगों को दिखाया है कि चुपचाप रह करके हर चीज पे ये कह देना कि ठीक है जब होगा तब होगा। वो जो इंडिया में एक होता था कि हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ वाला सेटिस्फैक्शन जो था वो हट गया है। अब लोग सपने देखते हैं और चाहते हैं कि राजनीतिक क्षेत्र में जो भी प्रतिनिधि आए वो उन सपनों को साकार कर सके।
इससे एक और सवाल जहन में आता है साकेत जी, और वो ये कि परिवारवाद का मामला का मसला कि आप चेहरे बन सकते हैं, परिवारवाद का इल्ज़ाम आप पर लगता होगा, आपके विरोधी चुनाव में जब आएंगे तो जाहिर तौर पर परिवारवाद पर उल्टा आपको घेरने की कोशिश करेंगे, क्या कहेंगे आप उनको?
एक चीज शायद इन्वेस्टमेंट बैंकिंग की वजह से मेरे मन में आई है कि अंत में आदमी को ईश्वर के सामने जाना होता है और अपनी अंतरात्मा को उत्तर देना होता है कि क्या रास्ता सही है कि नहीं सही है। बाकी सब कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो इल्जाम करता ही लगाता ही है, चाहे वो ईर्ष्यावश हो या किसी राजनीतिक विपक्षी का हो। मेरा उसके लिए उत्तर केवल एक है कि अभी तक जीवन में जो जो इम्तिहान पाए हैं उसमें जरूर जीन्स में मेरे शायद ईश्वर ने दिया है, पिताजी माताजी सबका दिमाग कहीं पे आया होगा और मेहनत करने की क्षमता आई होगी, पर इम्तिहान आदमी ने खुद ही क्लियर किया है, नौकरी मैंने खुद क्लियर की है और आठ साल से यहाँ पे मैं सात साल से बिना पद के काम कर रहा था, एमएलसी तो पिछले साल बना और एक पैसा सरकार का नहीं लिया था मैंने। यहाँ पे सारा काम सीएसआर से हो रहा था या पर्सनल उससे हो रहा था। तो इसलिए लोग कह कुछ भी सकते हैं, पर अंत में जो मैं अभी बात कर रहा था कि जनता जागरूक है, जनता केवल एक चीज देखती है, क्या इरादे सही है, क्या जो बात व्यक्ति करता है वो सच्चाई की बात करता है या जुमले करता है, और क्रियान्वयन कैसे करता है अपनी बातों का। बाकी हमारी जनता, जनता जनार्दन जब हम लोग कहते हैं, मैं सच्ची में विश्वास करने लगा हूं, मैंने नहीं सोचा था इतना कि जनता इतना समझती है, पर जनता सब समझती है। और यही शायद कारण है काफी लोग जो समझ नहीं पाते हैं माननीय मोदी जी की सफलता को, वो यही भूल जाते हैं कि हमारी जो जनता है वो देखती है, परखती है और फिर वोट देती है।
दरअसल ये सवाल मैंने आपसे इसलिए पूछा कि बीजेपी ने गांधी परिवार पर हमला कर कर या लालू यादव के परिवार पर हमला कर कर परिवारवाद को एक बहुत बड़ा मामला बना दिया है, मुद्दा बना दिया है। अब जब आप पे ये इल्ज़ाम लगेगा कि आप नृपेंद्र मिश्रा के बेटे हैं, बच्चू शुक्ला जी के नाती हैं, ऐसे में आप आपका काउंटर क्या होगा?
एक परिवार का मतलब मेरे नाना की मृत्यु हुई थी आज से करीब पैंतीस साल पहले, उसके बाद से कोई था नहीं यहाँ पे। पिताजी सरकारी नौकरी में थे, तो इसलिए सवाल फर्क ये होता है कि एक जगह होता है राजघराना, जहां पे किसी को मुकुट लगा के कहा जाता है कि चाहे तुम अच्छे हो, बुरे हो, लायक हो, नालायक हो, आप यहाँ के राजा बनेंगे। दूसरा है भाजपा या किसी अन्य पार्टी जो कि सच्ची में देखती है लोगों को, वो देखती है कि आदमी की, आदमी ने कितनी मेहनत की है, आदमी की क्या-क्या क्षमता है, क्या आदमी लगातार जनता के बीच में काम कर, चाहे जनता हो या बिजनेस फील्ड हो, वो काम कर रहा है। मैं अपने पर्सनल तजुर्बे से बता सकता हूं कि भाजपा में आसानी से कुछ नहीं मिलता है। ये एक बहुत ही प्रोफेशनल तरह की पार्टी है। इसमें केवल ये कहा जाता है जाके आप जनता के बीच में काम करिए, क्षेत्र के बीच में काम करिए। यहाँ पे जो उत्तरदायित्व दिया जाता है उसी की सीमा में हम लोग को काम अच्छे से करने को कहा जाता है, फोकस रखने को कहा जाता है। यहाँ पे किसी का कोई जो अधिकार शब्द होता है कि मेरा हक बनता है या मेरी, ये मेरी विरासत है, वो शब्द यहाँ पे इस पार्टी में कभी नहीं आता। और मैंने खुद देखा अपना, ऐसा नहीं कि मुझे कुछ, जब तक काम नहीं कर, जब तक लोगों ने नहीं देखा कि मैं काम करता हूँ तब तक बात करने को कोई नहीं तैयार होता है, क्योंकि वो लोग दे, देखना चाहते हैं कि आप जाके पहले जनता के बीच में सेवा करें।
आपने ये बिल्कुल ठीक कहा कि बीजेपी में कोई भी चीज़ आसानी से नहीं मिलती। अब मुझे याद है 2019 के चुनावों के पहले भी आपके नाम की चर्चा थी। Shravasti Seat पर चुनाव की घोषणा होने के पहले आपने कामकाज भी करना शुरू कर दिया था, प्रचार भी कर रहे थे, कुछ सभाएं भी आपने कर ली थी और बहुत तेज़ी से आपका नाम था कि श्रावस्ती से तो Saket Mishra चुनाव लड़ने वाले हैं, लेकिन फिर आपको टिकट नहीं मिला। और उस बीच सपा और बसपा का टाई अप हो गया था 2019 में, और वो सीट श्रावस्ती नाम की सीट जो थी जिस पर आज आप लड़ रहे हैं वो बसपा जीत गई। हालांकि बीजेपी बहुत कम अंतर से वो सीट हारी थी, पाँच छः सात हज़ार का डिफरेंस था कुछ, लेकिन हार गए थे आप। तो आपको लगता है कि अच्छा हुआ आप 19 में नहीं लड़े, आपके लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज था?
आ, मतलब मैं एक्चुअली पार्टी के लिए कर रहा था उस समय भी, और जैसे 22 में भी मैंने पार्टी के लिए जगह जगह किया था आ, लोगों से संपर्क। और ब्लेसिंग इन डिस्गाइज तो ये थी कि मुझे जनता के बीच में जाकर के उनसे आ, उनसे मिलने का ज़्यादा मौका मिला, उनसे मिलने का समय मिला, उनकी कठिनाइयों को समझने का समय मिला। तो आ, मैं जो ब्लेसिंग कहूँगा वो हार जीत की नहीं होती, वो तो एक अलग मुद्दा होता है। ब्लेसिंग होती है कि आदमी जनता को समझ पाता है, सही तरीके से, नियोजित तरीके से किस तरह से काम किया जाए उसके बारे में सोच पाता है। जैसे कोविड हुआ था, कोविड के दौरान क्योंकि मैं जानता था कि कहाँ कहाँ पे यहाँ पे आ, मुश्किलें आएंगी, तो ऑक्सीजन प्लांट लाना था बनवा करके। तो पहला शायद पहले 2 या 3 निजी ऑक्सीजन प्लांटों में से एक हम लोग ने श्रावस्ती में लगवाया था, एक बल्कि देवरिया गया था। तो ये सब जनता के बीच में रहने का मौका मिलता है, आदमी केवल सीखता है समय के साथ।
आज की डेट तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूं साकेत जी, अभी विपक्ष ने अपना कैंडिडेट नहीं दिया है। इस बार कांग्रेस और सपा का गठबंधन है यूपी में, बसपा अलग से लड़ रही है। आपको क्या लगता है, इसको आप कैसे देखते हैं? ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट होने की जो मुकाबला है ये आपके लिए कैसा है?
नहीं, काश मुझे विपक्ष के बारे में ज्यादा पता होता। आ, जो भी वो निर्णय लेंगे अपनी तरफ से, हम मैं, मैं, मेरे हिसाब से वो सोच करके लेंगे आ, कि कौन अच्छा इलेक्शन लड़ेगा। आ, सारी राजनीतिक पार्टियां इलेक्शन में आती हैं तो जीतने के लिए ही आती हैं। तो आ, मुझे जरूर ये लगा कि ये जो समय मिला है इसमें मुझे थोड़ा और काम करने का समय मिल गया है, और जो भी आएगा, मैं जो इलेक्शन लड़ रहा हूँ वही मैंने कम से कम मानसिकता रखी, विचारधारा रखी पिछले सात आठ साल से कि अपना काम करते रहिए, उसके बाद बाकी जनता के सामने है। अगर काम ठीक होगा तो रिजल्ट ठीक आ जाएगा, कहीं ना कहीं रिजल्ट हमेशा ठीक आ जाता है। मेरा मतलब पहले तो मुझे शायद पचास परसेंट जिसमें विश्वास था, पर आठ साल में ये विश्वास हंड्रेड परसेंट हो गया है कि जनता देखती है और जनता ठीक ठाक करती है। अगर जनता खराब रिजल्ट देती है तो उसको भी हम लोग को ये देख करके सोचना चाहिए कि सुधार का मौका मिला है।
क्या आपको लगता है कि इस बार सपा बसपा जो यूपी की दो बड़ी पार्टियां, इनके बीच आपस में गठबंधन नहीं है, इसका फायदा बीजेपी को मिलेगा, आपको मिलेगा अपने चुनावों में?
तो जैसा मैंने पहले कहा था, बीजेपी अपनी इलेक्शन कैंपेन खुद लड़ती है और मोदी और योगी की जो डबल, मोदी जी और योगी जी की जो डबल इंजन सरकार है उसके सामने कोई टिक नहीं पा रहा है इस समय। कम से कम मैं अपने पूर्वांचल और थोड़ा बहुत पूरे उत्तर प्रदेश के बारे में कह सकता हूँ कि ये जो डबल इंजन की सरकार है, जो उपलब्धियां हैं, जो काम हुआ है, जिस बिना भेदभाव के काम हुआ है लोगों के बीच में, जिस तरह से सुरक्षा व्यवस्था में यहाँ पे बदलाव हुआ है, यहाँ पे एक विकास की क्रांति आ गई। आप सात साल अगर मैं अपने यहाँ श्रावस्ती में ही जो रोडें बनी हैं, जो नहरें बनी हैं, जो किसानों के लिए काम हो रहा है, हम लोग को दूसरे के बारे में कुछ ज्यादा सोचने का की जरूरत नहीं है इस समय, क्योंकि जो ये डबल इंजन है, मैं तो एक छोटा सा वो चाहे गिलहरी कहिए या वो मशीन में एक वो हूँ स्क्रू, पर ये जो दो हमारे नेतृत्व की डबल इंजन है उसने क्रांति ला दी है विकास की उत्तर प्रदेश में, जो कि पूर्वांचल में स्पेशली हम लोग सोच भी नहीं सकते थे क्या क्या हो सकता है। मैं छोटा सा उदाहरण दूंगा, जब हम लोग छोटे थे आजमगढ़ जाने के लिए छह घंटे आठ घंटे लगते थे लखनऊ से, आज ढाई तीन घंटे में आदमी पहुंच जाता है। तो लोगों की रोजाना की जिंदगी में जो फर्क आया है वही हम लोग के लिए सबसे बड़ी उपलब्धि है राजनीतिक तौर पर।
आइए अब आपकी सीट के बारे में बात करते हैं, पूर्वांचल के बारे में बात करते हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी की सीट बनारस, वो पूर्वांचल में, सीएम योगी आदित्यनाथ गोरखपुर के, वो पूर्वांचल में, Shravasti Seat का बॉर्डर लगता है इन इन तमाम इलाकों से।
इस इलाके में अब बनारस में इतना बड़ा डेवलपमेंट कॉरिडोर बन गया, एयरपोर्ट बन गया, अयोध्या में मंदिर बन गया, वहाँ पर एयरपोर्ट शुरू हो गया है। अब आप क्या कहना चाहते हैं कि जो जो प्राइम मिनिस्टर और सीएम की जो कॉन्स्टिट्यूंसी है, ये जिसका जो डेवलपमेंट हुआ है, ये आपके लिए कितना एडवांटेजियस है, आपके लिए, श्रावस्ती के लिए?
देखिए, लोग जो हैं, जो आम जनमानस है, मेरे इलाके को ले लीजिए या देश के किसी भी इलाके को ले लीजिए, सच ये है कि जो ये मंदिर नहीं था, ये कहीं ना कहीं पीढ़ियों से दर्द था लोगों के मन में, और मंदिर बनने से धार्मिक तौर पे ये पीड़ा तो खत्म हो गई है। और जो अगर आप कभी समय मिले और आप अभी जाके देखें, इतने लोग दक्षिण भारत से आ रहे हैं इस समय राम रामलला के मंदिर में दर्शन करने के लिए कि एक अजब ही दृश्य है, अद्भुत दृश्य है वहां पर इस समय। उससे ज्यादा मुझे लगता है कि जो ये राम और रामलला का मंदिर धर्म से भी बड़ा सब्जेक्ट है। ये देश की के आत्मविश्वास, देश को एकजुट करने के लिए, देश की विचारधारा जो है कि जैसे मर्यादा पुरुषोत्तम पुरुष राम है, किस तरह से नेतृत्व होना चाहिए, इससे बहुत सारे पहलू हैं मंदिर से। मैं तो वहां अयोध्या में क्या-क्या काम हो रहा है उसमें तो जाऊंगा ही नहीं कि इतना वहां पे आर्थिक व्यवस्था में सुधार आ रहा है, पर इससे जैसे एक अचानक एक वो अंग्रेजी में शब्द होता है कैटलिस्ट, कैटलिस्ट बन गया है राम मंदिर हमारी संस्कृति के लिए, हमारे धर्म के लिए और आम जनमानस में ऊर्जा भरने के लिए। तो उससे फर्क तो पड़ेगा ही।
एक बात बताइए साकेत जी, आप तो उस इलाके में आपकी पैदाइश भी और आप कह रहे हैं कि आप गर्मी की छुट्टियों में अपने नाना से मिलने आप यहाँ आते थे, समय बिताते थे। ऐसे में आपको लगता नहीं है कि श्रावस्ती बहुत पिछड़ा हुआ है? अगर आप हिंदुस्तान का जीडीपी का वो देखेंगे हिसाब किताब, ज़िलों की संख्या, तो ये 500 के आसपास नंबर आता है साढ़े आठ सौ ज़िलों में। साक्षरता की दर भी इसकी पचास फीसदी से कम है, पॉपुलेशन भी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ती जा रही है। और इस ये तब है साकेत जी जब इस इस सीट से दो दो भारत रत्न भारत को मिले हैं। नानाजी देशमुख और अटल बिहारी वाजपेयी दोनों बलरामपुर से लड़ते थे। पहले ये सीट बलरामपुर कहलाती थी, अब श्रावस्ती हो गई है। क्यों श्रावस्ती इतना वैभवपूर्ण इसका इतिहास है, फिर क्यों पिछड़ा रह गया?
तो मैं अपना व्यक्तिगत इस पे विश्लेषण दूंगा। एक तो पूरे पूर्वांचल पे जितना गौर करना चाहिए था अनेकों सरकारों को स्वतंत्रता के बाद से, वो नहीं हुआ। आ, मुझे लगता है एक ठप्पा सा लग गया कि हम लोग के ऊपर कि हम लोग पिछड़े हैं, और उसकी वजह से विकास के बारे में लगातार और ऊर्जा के साथ सरकारों को जितना सोचना चाहिए था वो नहीं सोचा गया।
वो बदलाव शुरू हुआ माननीय योगी आदित्यनाथ जी के मुख्यमंत्री बनने के बाद, जब उन्होंने पूर्वांचल को, पूर्वांचल केंद्रित विकास के बारे में सोचना शुरू किया कि पूर्वांचल एक्सप्रेस वे आएगा, हवाई अड्डा खुल गया है, कुशीनगर में हवाई अड्डा चल गया है श्रावस्ती में। तो एक तो ये प्राथमिकता ही नहीं पाता था पूर्वांचल। दूसरा, थोड़ी सी दूरी इसकी थी बड़े शहरों से, जिसकी वजह से मार्केट से दूर होने की वजह से और परिवहन की सुविधाएं पर्याप्त ना होने की वजह से, क्योंकि हाईवे नहीं थे, उद्योग यहाँ पे नहीं आ पाया। क्योंकि उद्योग वहां जाता है जहां से उनका जो प्रोड्यूस होता है वो जाकर के मार्केट तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। तीसरी मुश्किल थी कि यहाँ पे जो हमारी जनसंख्या थी, पॉपुलेशन थी, वो उसको अभी भी और थोड़ा कम करने की जरूरत है। यहाँ पे छोटी जोत का किसान था, गरीब किसान था, और पॉपुलेशन बढ़ती जाती थी, जिसकी वजह से, और चौथा जो मेन रिस्क था कि यहाँ पे शिक्षा का अभाव था। तो ये सब मिल करके एक ऐसा कॉम्बिनेशन का ये बन गया कि शिक्षित नहीं होता था आदमी तो रोज झगड़े में पड़ा रहता था, छोटी जोत का किसान होता था उसमें भी झगड़ा लगा रहता था, परिवार बढ़ते जाते थे, खाना कम होता था। अंत में ये हालत हुई यहाँ पे कि यहाँ पे अधिकतर किसान बेचारे जो छोटे वाले हैं वो केवल अपने लिए जितना खाना बना पाते हैं उतना ही फसल से उनका घर चल पाता है। तो ये कई सारी कॉम्बिनेशंस थी जिसकी वजह से ये इलाका पिछड़ा रहा। और जबकि बलरामपुर, आप बता रहे थे कि आपका भी थोड़ा परिवार है वहाँ पे, बलरामपुर स्टेट की बहुत बड़ा इतिहास है। बलरामपुर में पढ़ाई लिखाई है, कवि वहाँ पे आते हैं, वहाँ पे लेखक थे, आ, तो काफी हिस्ट्री है बलरामपुर की। पर होता क्या था कि जो भी पढ़ लिख लेता था, सभी को आकांक्षा होती थी कि अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाया जाए, अपने कोई परिवार में कोई बीमार पड़े तो वो चला जाए कोई अच्छे हॉस्पिटल में। तो इसलिए यहाँ रहने के लिए जैसे ही लोगों को अवसर मिलता था, अच्छे लोग, काफी लोग हद तक चले जाते। आज ये पलायन बंद हो रहा है क्योंकि लोगों को दिख रहा है कि यहाँ पे ही स्कूल अच्छे हो रहे हैं, यहाँ पे ही सुरक्षा व्यवस्था ठीक है। एक समय था जब नौ बजे तो छोड़िए, छह बजे शाम के बाद व्यवसायी अपना शटर डाउन कर देते थे क्योंकि कौन आकर के चोरी कर ले। धीरे धीरे परिवर्तन आ रहा है, सारी बुनियादी सुविधाएं यहाँ पे अच्छी हो गई हैं, बिजली, पानी, रोड, ये सब बढ़िया हो गया है। तो अब मुझे विश्वास है कि यहाँ उद्योग भी आएगा और यहाँ की साक्षरता जैसे जैसे बढ़ेगी, हमारी जो कृषि क्षेत्र है उसमें भी उत्पादकता बढ़ेगी। तो ये कॉम्बिनेशन रहा है, दुर्भाग्य कहिए या लैक ऑफ फोकस कहिए, लैक ऑफ प्राथमिकता कहिए, पर ये दुर्भाग्य रहा है। पर बदलाव आ रहा है, बदलाव बहुत तीव्रता से आएगा। ये
एक और बात पूछना चाहूँगा आपसे, आपकी इजाज़त से। सीमावर्ती ज़िला है श्रावस्ती, नेपाल से बॉर्डर लगता है, तराई का इलाका है। इस इलाके में बहुत बड़ी तादाद माइनॉरिटीज़ की भी है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो करीब 25 से 30 फीसदी आबादी जो वोटर्स की है वो मुस्लिम्स की है। आ, क्या है स्ट्रेटेजी आपके लिए? क्या आप आप क्योंकि बीजेपी के कुछ नेताओं ने अतीत में बयान दिए हैं, 80-20 की बात की है, आपको लगता है ये बयान आपके लिए नुकसानदायक होंगे? इसको आप कैसे निपटेंगे इससे?
मेरा बहुत ही बेसिक सा विचार है कि जब बिजली आती है तो किसी का धर्म नहीं पूछती है, घर में बच्चे पढ़ लेते हैं। सड़क बनती है तो किसी की गाड़ी को रोक करके कोई सड़क पूछती नहीं है कि आप किस धर्म के हैं, किस जाति के। अगर हम लोग विकास करते रहेंगे तो वो एक अंग्रेजी में होता है कि अगर rising tide lifts all boats. सच ये है कि विकास जब होता है तो सबके जीवन में सुधार लाता है, उसके लिए और उसी विचारधारा से हम लोग काम करते हैं। और क्योंकि मैं यहीं पे फोकस रखता हूँ, अपना प्राथमिकता यहीं पे रहती है, तो मैं ज़्यादा और जगह का तो नहीं जानता हूँ, पर यहाँ पे मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि हर भारतीय नागरिक के मन में इस समय ये संतुष्टि है कि माननीय मोदी जी जो बदलाव ला रहे हैं वो सही बदलाव ला रहे हैं और सुधार ला रहे हैं उनकी जिंदगी में। तो ये जब तक है, और अगर आप रिजल्ट्स देखिए तो हो ही नहीं सकता है कि अल्पसंख्यक वोट ना कर रहे हो बीजेपी के लिए, जिस तरह के हमारे उत्तर प्रदेश में रिजल्ट आ रहे हैं। तो इसलिए मुझे कोई खास चिंता नहीं लगती है। अंत में समन्वय, समावेश, ये केवल शब्द नहीं है। अगर हम लोग को जीना है भारत में तो सबको साथ में जीना है और सबको राष्ट्रभक्ति के साथ जीना है। तो इसलिए मुझे कोई खास चिंता नहीं है।
आपको तो मुस्लिम के वोट चाहिए ना?
मुझे मुझे हर वोटर के वोट चाहिए। अभी माननीय मुख्यमंत्री जी भी आए थे, आ, पता नहीं मुझे उनको कहना चाहिए कि नहीं, पर उन्होंने केवल एक चीज कही कि कोई ऐसा वोटर ना हो जिसका जिसको लगे कि हमें उनका वोट नहीं चाहिए। हर दरवाजा खटखटाना है, क्योंकि भारत को अगर बढ़ना है सब बढ़ेंगे एक साथ।
जिन लोगों ने, जो बीजेपी के राइट विंग के नेता थे, जिन लोगों ने 80-20 की बात की, आप कह रहे हैं कि आपको सबके वोट चाहिए, आप मुसलमानों के वोट की बात की, की पैरोकारी भी कर रहे हैं, तो जिन लोगों ने 80-20 की बात की, आज इस मंच से उनकी आलोचना करना चाहेंगे आप?
आ, मतलब मैं सच बताऊं, मैंने ना बयान पढ़े हैं और इस समय आप मेरी आवाज के साथ तो देख ही रहे होंगे कि इस समय जो समय है मेरे पास, आ, मैं किसी के ज्यादा बयान सुनता नहीं हूं, अपना काम करता हूं। मैं ये जरूर जानता हूं कि मेरा जो नेतृत्व है गंभीर है, और प्रदेश के, देश के, पूर्वांचल के और मेरी श्रावस्ती लोकसभा क्षेत्र के विकास के लिए केवल सोचता है। प्रायोरिटी केवल विकास, विकास, विकास है। हमारी वन टू टेन, दस जो प्रायोरिटी है वो विकास है, क्योंकि अगर देश विकासशील होगा तो देश की सुरक्षा अच्छी होगी, सब कुछ अच्छा होगा।
एक और चीज पर आपका बयान राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में जानना चाहूंगा। इलेक्टोरल बॉन्ड्स को लेकर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी है, बीजेपी को विपक्ष लगातार घेर रहा है। आप तो खुद बैंक बैंकिंग सेक्टर से आते हैं, इलेक्टोरल बॉन्ड्स में किस तरह की खामी रह गई थी, उसको कैसे ठीक किया जा सकता है, कोई सुझाव दे सकते हैं क्या?
इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में मेरे को ज़्यादा जानकारी भी नहीं है। इन प्रिंसिपल जितनी मेरी सीमित जानकारी है, ज्ञान है इसके बारे में, अगर कहीं पर भी बैंकिंग चैनल से डोनेशन आ रहा है तो वो पारदर्शिता के लिए अच्छा माना जाता है कि पैरेलल सिस्टम कम हो जाए। तो अगर ये एक कदम है, एक पहलू, एक कड़ी है उस पारदर्शिता को लाने के लिए, तो अच्छी चीज है। पर मुझे आ, सच बताऊं तो मुझे उसके बारे में ज्यादा ज्ञान है नहीं।
एक और सवाल आपके विषय से जुड़ा हुआ, क्योंकि आप अर्थशास्त्र को हम सबसे बेहतर जानते हैं। हिंदुस्तान को फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाना है, अगले पाँच साल में वो लक्ष्य को प्राप्त करना है। बीजेपी ने बार बार कहा है, प्राइम मिनिस्टर ने बार बार कहा है। कैसे हो सकता है ये संभव, किन सेक्टर्स पे काम करने की जरूरत है?
सबसे बड़ी चीज तो आ, जो फोकस रहा है माननीय प्रधानमंत्री जी का भी कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है, उसको उस पर हम लोग को लगातार काम करना। मैं पहले उद्योग के बारे में बात करूंगा, उस पर लगातार काम करने की जरूरत है हम लोग को, जिससे कि लगातार सुधार आए। दूसरा, इस समय एक्चुअली ऐतिहासिक अवसर है हम लोग के पास अपने इंडस्ट्री को बढ़ाने का, क्योंकि चीन के साथ जो जो टेंशन दुनिया भर के हो गए, अविश्वास आ रहा है, वो उसकी वजह से हम लोग बहुत कर सकते। और हम लोग को एक साइज की इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं चाहिए, क्योंकि हमारे देश में दो बड़े बड़े अलग सेक्टर्स हैं। एक हाई एंड टेक्नोलॉजी प्रौद्योगिकी की, के उद्योग है, जहां पे शायद एम्प्लॉयमेंट इतना नहीं मिलता है, पर एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए बाद, बाद में उस पर फोकस जरूरत है, तो उनकी जरूरतों को अलग तरीके से मिटाना हो, पूरा करना होगा। दूसरी तरफ आप ले लीजिए तो जो नौकरी और रोजगार देने वाले उद्योग हैं, एसएमई जो है हमारे छोटे उद्योग हैं, या जैसे एप्पल काम कर रहा है यहाँ पे आकर के पैंतीस हजार या चालीस हजार कितनी नौकरियां दिया है उन्होंने। एप्पल की सबसे बड़ी जो फैक्ट्री है चीन में, वहां पे करीब दो लाख लोग काम करते हैं। वो सेमी स्किल्ड जो हमारा इस समय जो सेमी स्किल्ड है, अट्ठारह से लेकर के करीब अट्ठाईस साल तक के नवयुवक और नवयुवतियां हैं, उनको नौकरी देने के लिए वो बहुत जरूरी है ये सेक्टर एसएमई और सेमी स्किल्ड के लिए। जो असेंबली तो नहीं कहूंगा, पर जो हाई एंड प्रोडक्शन से थोड़ा नीचे का जो होता है, जो more mechanical type of production होता है, उसमें काम करने के लिए। तो उद्योग के लिए तो मेरे हिसाब से ये कुछ चीजें साथ में हम लोग को स्किलिंग करनी बहुत जरूरी है और एआई पे साथ में अपने लोगों को काम करने की जरूरत है, क्योंकि आज नहीं तो कल अगर हम लोग एआई ठीक से नहीं समझेंगे तो यहाँ पे हमारे देश को पूरी मुश्किल होगी हर पहलू में, चाहे वो रोजगार होगा या आर्थिक व्यवस्था होगी, तो वो करना। तो और हमारे पास टैलेंट है पूरा, टैलेंट और डेटा इन्हीं दो चीज पे चलता है पूरा एआई एमएल का सिस्टम, और दोनों हमारे पास अच्छी अच्छी मात्रा में है। तीसरा प्रायोरिटी होगी कि किस तरह हम लोग अपने जो ग्रीन रेवोल्यूशन के समय से जो कृषि व्यवस्था हुई है, जो कि फर्टिलाइजर इंटेंसिव थी, जिसकी वजह से हम लोग के यहाँ उत्पादकता तो खूब बढ़ी, पर उसकी वजह से पर्यावरण जमीन पर जो जो इफेक्ट पड़ा है, जैसे फर्टिलाइजर बहुत ज्यादा जहाँ यूज हुआ है वहाँ जमीन एकदम पत्थर की तरह हो गई है। छो, ये मैं छोटी छोटी बात कर रहा हूँ, पर जैसे केचुए होते थे हमारे बचपन में जमीन में, जिसकी वजह से पानी सोख लेती थी जमीन, आज जमीन फर्टिलाइजर की वजह से कड़ी हो जाती है, जिसकी वजह से फ्लडिंग होती है और पर्याप्त मात्रा में सिंचाई नहीं हो पाती है। तो हम लोग को थोड़ा सा जो कृषि क्षेत्र है उस पर भी ध्यान देने की जरूरत है। वो एक साल में नहीं होगा, शायद पांच सात साल का हम लोग को प्लान बनाना पड़ेगा कि किस तरह से कृषि क्षेत्र को जो तीस साल चालीस साल हम लोग ने काम जिस तरह से किया है उससे बदल करके भविष्य के लिए उत्पादकता, उत्पादकता के साथ पर्यावरण को भी ठीक रखा जाए, दोनों के लिए काम करने की जरूरत है। तो चार पांच प्रायोरिटी हैं। बहुत बड़े बड़े सपने और वो स्कीम की बात नहीं करता हूँ, पर बेसिक चीजें हमारे देश की हो जाए तो हम लोग के पास इतना हुनर है कि हम लोग की बन जाएगी इकोनॉमी थर्ड लार्जेस्ट।
अब वापस लौटता हूं आपकी आपकी और मेरी सीट यानी श्रावस्ती पर, बलरामपुर पर। अपने यहाँ कब एप्पल की फैक्ट्री लगेगी? अपने श्रावस्ती में कब बीएमडब्ल्यू और मारुति का उत्पादन शुरू होगा? आप इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, कोई प्लान है, कोई टाइमलाइन दे सकते हैं आप?
छोटे से शुरुआत होगी, मतलब दो हो सकते हैं, एक तो या तो बिग, मतलब अगले पांच साल में उद्योग तो आएगा, और मैं वो निश्चित है। किस तरह से आएगा उसमें दो अप्रोच हम लोग करेंगे। एक है कि शुरुआत की जाए कि कम से कम कृषि क्षेत्र से जुड़े हुए कुछ उद्योग लोग लगाना शुरू करें यहाँ पे, जिसके लिए सरकार की नीतियां काफी हैं। उसमें होता क्या है, उसमें किसानों के साथ जुड़ा भी होता है और लोगों को आ, आ, काम करने के लिए, रोजगार प्राप्त करने के लिए अवसर जल्दी जल्दी मिल जाते हैं। जो बड़ी फैक्ट्री है वो, जैसा आप जानते हैं, अगर मारुति को यहाँ लाने के लिए पहले उनके कम से कम 300 सप्लायर को आसपास लाना होगा, एयरबस को लाने के लिए कम से कम उनके 500 सप्लायर को यहाँ लाना होगा।
एप्पल जैसी चीजें भी वहां जाती हैं जहां पे उनका इकोसिस्टम बन जाता है। उसके लिए मुझे लगता है हम लोग को मेहनत करनी पड़ेगी। एक यहाँ पे दुर्भाग्यवश हम लोग के भाजपा का कोई नहीं था सांसद, तो समन्वय बनाना पड़ेगा केंद्र और प्रदेश सरकार के बीच में, उद्योग के साथ और लोकल जनप्रतिनिधियों का, जिससे कि कोई एक बड़ी फैक्ट्री में बड़ा उद्योग भी कम से कम एक आ जाए। एक आ जाएगा तो अपने आप लोग आने लगते हैं। आप इन्फोसिस को ले लीजिए, बैंगलोर इन्फोसिस से पहले क्या था? कुछ नहीं था। आज बेंगलुरु में आईटी सेक्टर आ गया, सब कुछ आ गया। यही चीज नोएडा में हुई आईटी सेक्टर के साथ। तो हम लोग को एक बड़ी फैक्ट्री लाने की जरूरत है यहाँ पे और उसके लिए काम करेंगे।
अब आखिर में आपने इतना समय निकाला साकेत जी चुनावी वक्त में, इसके लिए तो मैं धन्यवाद बोलूँगा ही बोलूँगा, बोल ही रहा हूँ आपको। लेकिन जाते जाते एक रैपिड फायर आपके साथ खेलना चाहता हूँ। मैं कुछ शख्सियतों के नाम लूँगा और मेरी कोशिश है कि आप उन शख्सियतों के बारे में एक शब्द में उनको डिस्क्राइब करें कि आपको वो कैसी लगती हैं। क्या मैं खेल सकता हूँ?
जी।
पहला नाम है मेरे लिए प्राइम मिनिस्टर मोदी का,
विकास,
दूसरा नाम है होम मिनिस्टर अमित शाह,
दृढ़ निश्चय।
तीसरा नृपेंद्र मिश्रा,
एक शब्द से ज्यादा बोलूंगा, जिंदगी जीने का तरीका,
चौथा आपकी माँ माता जी,
अपने आप से ईमानदारी।
पांचवा आपका सबसे बड़ा विरोधी इन चुनावों में कौन है?
सबसे बड़ी विरोधी पार्टी मेरे हिसाब से कोई होती नहीं है। हम लोग के सबसे, हम लोग किसी के, के लिए सबसे बड़ा संघर्ष होता है अपनी लिमिट को तोड़ना और उससे आगे चलना। संतोष नहीं होना चाहिए।
बहुत बेबाकी से आपने मेरे सवालों के जवाब दिए। मैं उम्मीद करता हूँ इस इंटरव्यू के ज़रिए आपकी तमाम चीज़ें आपके बारे में आपके वोटर्स जान पाएंगे, समझ पाएंगे और ये भी समझ पाएंगे कि Saket Mishra जो कि एक कॉरपोरेट वर्ल्ड में काम कर रहा था, आराम से ऐशो आराम की ज़िंदगी Singapore में जीत रहा था, वो आखिरकार क्यों वापस अपनी जड़ों पे Shravasti लौटा है और वहाँ के विकास की बात करना चाहता है। Saket Mishra जी, NDTV India से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार।